Method of subtraction जो है ना वो तुम्हारे बहुत ही काम आता है, क्योंकि जब आप क्वेश्चंस का लेवल देखते हो in case of JEE even boards, तो एनसीईआरटी के अंदर भी आखिरी में हमारे पास जो टॉपिक है वो Method Of Difference का है। जेई के अंदर भी जो हमारे पास क्वेश्चंस आते हैं वो भी Method Of Difference के आते हैं। चलो भाई एक आध क्वेश्चन और करके देख लेते हैं क्या बोलता है। आजा भाई, आगे आजा। अब क्वेश्चन क्या है तुम्हारे पास, find the sum of n terms three plus seven plus thirteen plus twenty one. N term दिया है क्या? नहीं दिया। तो सबसे पहली प्रक्रिया क्या है? सबसे पहली प्रक्रिया है कि एन टर्म निकालो। और एन टर्म निकालने के लिए आप क्या करोगे, आप इसके अंदर इन सभी टर्म्स को लिखोगे three plus seven plus thirteen plus twenty one, second last term a n minus one और लास्ट टर्म एन टर्म। अब क्या करेंगे, अब वही करेंगे जो करते आ रहे हैं, वही करेंगे जो करते आ रहे हैं। क्या करेंगे, हर टर्म को एक प्लेस आगे शिफ्ट कर देंगे। तो मेरे पास हो जाएगा three plus seven plus thirteen plus twenty one, यहाँ मेरे पास चलता चलता ए एन माइनस वन और ए एन, इतना तो आ गया अब हमारे पास। अब क्या करेंगे, अब हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। जब मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं तो मेरे पास एस एन से एस एन कैंसिल हो गया, इधर जीरो आ गया, इधर आ जाएगा three plus four plus thirteen minus seven करेंगे हम तो हमारे पास आएगा सिक्स, और twenty one minus thirty one thirteen करेंगे तो आएगा एट, एंड सो ऑन चलता जाएगा। और आखिरी में आपके पास ये आ गया एक a n minus a n minus one और यहाँ पर माइनस का ए एन, और वही माइनस के ए एन को इस साइड ले आते हैं तो मेरे पास क्या हो जाएगा, कोई बात नहीं, कभी कभी गलत बटन भी दब जाते हैं पर चलता है, गलतियां भी हो जाएं सुधार लो, सब चलेगा। चलो यहीं कर देते हैं। तो हमारे पास क्या आया था, ए एन जो है देखो वो माइनस में था, माइनस वाला टर्म मैंने क्या करा, माइनस वाले टर्म को मैं इस साइड लेकर आ गया, बाकी सब तो उधर था ही सही। तो ए एन की वैल्यू हो गई three plus four plus six plus eight plus so on a n minus a n minus one. अब समझो क्या यहाँ पर कुछ दिख रहा है? अरे दिख तो रहा है, बहुत बढ़िया एपी दिख रही है, पर क्या पहला टर्म एपी में नहीं है? नहीं है, नहीं है, नहीं है, ये थ्री नहीं है, इसके बाद वाले सब बिल्कुल लाइंड अप हैं। फोर है, सिक्स है, एट है, पता है अगला क्या होगा, टेन होगा, बिल्कुल सही जा रहे हो। तो ये सब तो एपी में है। तो मैंने बोला कि इसको छोड़ देते हैं। क्यों छोड़ देते हैं? क्योंकि फिर मैं एपी का फॉर्मूला नहीं लगा पाऊंगा, और इसको छोड़ दूं तो इसमें एपी के सम ऑफ N minus one terms. क्यों? क्योंकि टोटल थे एन टर्म्स, उसमें से एक को छोड़ दिया तो ये बचे एन माइनस वन टर्म्स। तो मेरे पास ए एन आ गया थ्री प्लस, अब यहां पर एन माइनस वन टर्म्स का फॉर्मूला कितना, n minus one by two and two a plus n minus one minus one. मैंने इसी बारे में आपसे चर्चा करी थी जब मैंने आपको बोला था कि एपी के सम का फॉर्मूला हो तो उसे हमेशा ऐसे पढ़ो, number of terms divided by two, two into first term plus number of terms minus one. अब यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, एन नहीं है, एन माइनस वन है। अगर आप वो फॉर्मूला रट लोगे कि एन माइनस वन होता है तो यहाँ गड़बड़ हो जाती है। तो number of terms minus one into common difference, common difference भी कितना है, टू है। सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ए एन कितना आएगा, three plus n minus one by two, या टू से टू से टू कैंसिल कर दो तो वो भी नहीं बचेगा तुम्हारे पास, ये बचेगा four plus n minus two, n minus two plus four, n minus plus two हो जाएगा, तो ए एन आ जाएगा बच्चों three plus n minus one into n plus two. So from this मेरे पास ए एन आ गया three plus n square minus n plus two n plus n minus two, तो मेरा ए एन हो गया n square plus n plus one. अब मुझे सम ऑफ एन टर्म्स निकालना है, मतलब मुझे समेशन ए एन करना है। ए एन की वैल्यू है n square plus n plus one. भाई तुम्हें शर्म आ जाएगी अब मैंने कर दिया तो, खुद से कर लोगे तो करोगे कि नहीं करोगे? Summation n square plus summation n plus summation one, सभी का फॉर्मूला है, समेशन एन स्क्वायर का भी फॉर्मूला है, समेशन एन का भी फॉर्मूला है और समेशन वन का भी फॉर्मूला। फॉर्मूला लगाएंगे और आंसर पाएंगे। और देख लेते हैं क्या कहानी होती है। अब हमारे पास है एक Special Series का क्वेश्चन। Special Series के क्वेश्चन में मेरे पास है three into eight, six into eleven, nine into fourteen. कैसी सीरीज चल रही है ये, कैसी है ये सीरीज, क्या दिख रहा है इसमें? तीन, छः, नौ, अगला क्या आ जाएगा, अगला क्या आ जाएगा, बारह। अरे बहुत बढ़िया, ये आठ, फिर ग्यारह और फिर फोर्टीन। सो एट में मैं क्या ऐड करूं कि ग्यारह मिल जाए, प्लस थ्री प्लस थ्री, और पहले वाले के अंदर भी मैं देखूंगा तो प्लस थ्री प्लस थ्री। तो हम बोल सकते हैं सर ये जो है ना हर टर्म दो एपी के टर्म्स का मल्टीप्लिकेशन है, एक एपी आगे चल रही है, एक एपी पीछे चल रही है। तो मैंने बोला एन एट टर्म बता पाओगे, तो आपने बोला बिल्कुल बता देंगे, उसमें कौन सी बहुत बड़ी कहानी है। पहले वाली जो एपी है उसका एन एट टर्म निकाल लो, उसका एन एट टर्म आ जाएगा a plus n minus one into common difference three.
और जो दूसरी वाली एपी है आठ ग्यारह चौदह जो चलती जा रही है उसका भी एन टर्म निकाल लो, उसका एन टर्म कितना आ जाएगा, a plus n minus one into d कितना है यहाँ पर भी, यहाँ पर भी डी बच्चों तीन ही है। तो मेरे पास जो एन टर्म आ गया इसको देखेंगे तो ये थ्री एन ही बचेगा, अरे माइनस थ्री प्लस थ्री की मृत्यु हो जाएगी, और यहाँ बचेगा थ्री एन प्लस फाइव। क्या करूं, समेशन एन टर्म्स निकालना है तो बिल्कुल सही बात बोली आपने सर, पहले मल्टीप्लाई कर दो। क्यों? क्योंकि समेशन का जो प्रॉपर्टीज हैं वो हमारे पास मल्टीप्लिकेशन में नहीं है, एडिशन या सब्ट्रैक्शन में हम अलग अलग कर सकते हैं। तो मेरे पास जो एन टर्म आ रहा है वो आ जाएगा nine n square plus fifteen n, और मेरे पास sum of n terms that is summation n, sum of n terms that is summation nine n square plus summation fifteen n, constant बाहर आ जाते हैं nine summation n square plus fifteen summation n. तो यहां अगर अपन देखेंगे तो हमारे पास क्या हो गया, थोड़ी हैंडराइटिंग खराब हो गई, कोई बात नहीं। तो अब हमारे पास क्या हो गया, हमारे पास ये हो गया फिफ्टीन बाहर और समेशन एन, तो नाइन और summation n square n n plus one into two n plus one by six, और ये फिफ्टीन समेशन एन, बस वैल्यू रख दो यार, n n plus one by two answer आ जाएगा। एक क्वेश्चन और देखते हैं, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है ये। देखो ये जो क्वेश्चन होता है ना, मैं आपको इस क्वेश्चन के लिए एक तरकीब बताऊंगा, फिर मैं आपको इसको जनरलाइज करके एक तरकीब बताऊंगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है आपके पास, आपको बोला है उन्होंने कि सम निकालो one upon one into two plus one upon two into three plus one upon three into four. अच्छा मैं एक मिस्टेक भी बताता हूँ आपको जो इसमें बच्चे करते हैं, वो क्या करते हैं, वो फिर से भावुक हो जाते हैं। भावुकता में वो बोलते हैं अरे सर ये तो बहुत ही आसान है, जैसा आपने पिछला वाला बताया था, पिछले वाले पे चल चलते हैं, क्या बताया था पिछला वाला, आ जाओ भाई। तो आप बोलोगे सर ये पिछले वाले के अंदर भी तो पहले वाली एक एपी अलग चल रही थी, दूसरी वाली एक एपी अलग चल रही थी, तो इस वाले के अंदर भी देख लेते हैं, इस वाले के अंदर भी क्या ऐसा हो रहा है, तो इस वाले के अंदर भी वन टू थ्री एक एपी अलग चल रही है, दूसरी वाली भी टू थ्री फोर एक एपी अलग चल रही है। तो अगर आपने इसके अंदर ऐसा बोल दिया कि सर अब मैं इसका जो एन टर्म है वो निकाल लूँ और समेशन लगा लूँ, तो बच्चों देखो ऐसा हो नहीं होता। समेशन एन जो होता है वो होता है n n plus one by two, पर समेशन वन अपॉन एन का कोई ऐसा फॉर्मूला नहीं है। हम मैं समेशन वन अपॉन एन की वैल्यू नहीं लिख सकता कि इसको रेसिप्रोकल कर दूं, क्योंकि summation one upon n exactly क्या होगा, समेशन वन अपॉन एन होगा मेरे पास one upon one plus one upon two plus one upon three plus one upon four. यहाँ पर मैं कुछ नहीं कर सकता, यहाँ वो फॉर्मूले मत लगा देना।
ठीक है, तो वन अपॉन एन में समेशन को नीचे मत ले जाना, समेशन डिवाइड में नहीं जाएगा, मल्टीप्लिकेशन में नहीं जाएगा, ऊपर ही होना चाहिए। तो अब हम सोचते हैं कि इसके अंदर क्या करेंगे। अब इसकी अगर अपन चर्चा करें तो इसको करने का एक बहुत ही अतरंगी सा बड़ा ही सुंदर तरीका है। वो क्या है, आप देखो सेकेंड टर्म और फर्स्ट टर्म, पहला वन है दूसरा टू है, तो टू माइनस वन करूंगा कितना आएगा, दो में से एक गया एक बचा, तीन में से दो गए एक बचा, फोर माइनस थ्री करूंगा वन बचेगा। तो मैं अगर देखूंगा तो मेरे पास जो दूसरा वाला टर्म और पहला वाला टर्म है उनका डिफरेंस निकालता हूं तो one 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 आता है। तो क्या मैं इनको अलग अलग करके लिख सकता हूं? तो मैंने बोला लिख के देख लेते हैं। तो ऊपर वाले वन को टू माइनस वन, फिर इसको थ्री माइनस टू, फिर इसको four minus three and so on. हमने बोला चलने दो एन टर्म्स तक। अब एन टर्म बना लेते हैं, भले हमारे पास एन टर्म क्या होगा, यहाँ पर पहले चल रहा है ये एन और ये चलेगा एन प्लस वन, ऐसा ही हो रहा है ना, पहले वाले के लिए वन था फिर टू था, तो मतलब एन चल रहा है पहला और दूसरा वाला एक ज्यादा है तो वो एन प्लस वन हो जाएगा। ऊपर वाले इस वन को भी मैं ऐसा लिख सकता हूँ n plus one minus n. अब मैं क्या करता हूँ, इनको अलग अलग कर देता हूँ। अलग अलग करूंगा तो two upon one into two minus one upon one into two plus three upon two into three minus two upon two into three plus four upon three into four minus three upon three into four, और ये आखिरी में जाएगा n plus one upon n n plus one minus n upon n n plus one. अब इसको देख लेते हैं, इसको देखेंगे इससे कैंसिल हो जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा, इससे कैंसिल, ये कैंसिल, एन प्लस वन से कैंसिल, इससे कैंसिल। अब जरा आप देखो कितना सुंदर हो गया। तो आप देखोगे तो ये चीज़ मैं ऊपर लिख रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। अगर हम देखेंगे तो ये हो रहा है one minus one by two, और इन दोनों को देख लेता हूँ तो प्लस वन बाय टू और माइनस वन बाय थ्री, इन दोनों को देख लेता हूँ तो plus one by three minus one by four, so on चलता जाऊंगा तो one upon n minus one upon n plus one. क्या बोलती है जनता, आया कि नहीं आया? अरे कितना सुंदर हो गया। अब आप बोलोगे सर बचा ही कुछ नहीं है, क्योंकि माइनस से प्लस गया, माइनस से प्लस गया और सब, अरे ये नहीं कटेगा आखिरी वाला, उसको कैसे काट दिया हमने, उसे थोड़ी काट सकते हैं। कौन कटेगा एग्जैक्टली, ये कट जाएगा एन, वो नहीं कटेगा एन प्लस वन वाला। क्यों? क्योंकि आगे कोई है ही नहीं एन प्लस वन वाला टर्म, वो आखिरी हो गया। और ये पहले का वन नहीं कटेगा क्योंकि इसके पीछे कोई नहीं है इसको कैंसिल करने वाला। तो मेरे पास जो सम बचेगा वो सिंप्लीफाइड बचेगा कि वो हो जाएगा one upon one minus n plus one. On solving we will be getting n upon n plus one.
बड़ा ही सुंदर, बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन था ये, बट आप समझो इसका कॉन्सेप्ट क्या है। अगर आप इसके अंदर कुछ ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो उलझ जाओगे। आपको बस ये करना है कि इनका एक स्पेशल तरीका है, उसको ध्यान में रखना है। Is it clear? चलो बहुत बढ़िया, बहुत मज़ा आया आपको पढ़ा के ये वाला चीज़। अब इसी में मुझे एक चीज़ और बतानी है आपको, तो मैं इसी के ऊपर बता देता हूँ आपको इसी स्लाइड को क्लीन करके। अब अगर मैं आपको बोल रहा हूँ कि एक तो ये मेरे पास सीरीज थी, इसको एस वन नाम देता हूँ। अगर आपके पास ऐसा होता one upon one into two into three, one upon two into three into four, one upon three into four into five and so on, आखिरी वाला हो जाता n, n plus one into n plus two. तो आपको क्या करना है, इस तरह के सवाल को हल करने का सिंपल सा तरीका ये है कि आप ये जो नीचे लिखे टर्म्स हैं इनको देखो, क्या ये कॉन्जिक्यूटिव है? अरे बिल्कुल है, बहुत ही सुंदर बात हो गई। फिर यहाँ देखो third term minus first term, आखिरी वाले टर्म को पहले वाले से माइनस करो, थ्री माइनस वन करोगे कितना हो गया टू, फोर माइनस टू करोगे कितना हो गया टू, फाइव माइनस थ्री करोगे कितना हो गया two, n plus two minus n करोगे कितना हो गया टू। तो सब जगह पे टू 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 आ रहा है। तो मैंने क्या करा, मैंने दोनों साइड टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहां पर मैं इसको ऐसा भी तो बोल सकता हूं, इस टू को three minus one upon one into two into three, इसको मैं four minus two upon two into three into four, इसको मैं five minus three upon three into four into five, और ये आखिरी वाले को क्या बोलूंगा, आखिरी वाला बोलूंगा n plus two minus n upon n, n plus one n plus two. होगा कि नहीं होगा, आएगा कि नहीं आएगा? आया आया, बहुत बढ़िया। तो अब अगर मैं फिर से अलग अलग कर देता हूँ, फिर से अलग अलग करके अगर मैं इसको लिखूंगा तो यहाँ देखो ये हमारा मेन जोन है भाई, ठीक है। यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा कि क्या हो रहा है। तो two S two will be three upon one into two into three, three से थ्री में साथ में काट रहा हूँ तो बचेगा आपके पास इतना, और one upon two into three. फिर यहाँ पर फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, plus one upon two into three, और टू से टू कैंसिल हो जाएगा, minus one upon three into four, चलता जाएगा। ये देखो इससे ये कैंसिल, ऐसे ही फाइव से फाइव गया तो one upon three into four से थ्री इंटू फोर इधर कैंसिल, आखिरी में एन प्लस टू से ये चल जाएगा। तो ये वाला जो टर्म है ना आपके पास एन एन प्लस वन, ये पहले वाले किसी से कैंसिल और एन से एन कैंसिल, तो one upon n plus one into n plus two, ऐसा बचेगा ये। बस क्या बचा, one minus one upon n plus one into n plus two, हो गया सिंप्लीफाई, ठीक है। तो ये हमारे पास एक चैप्टर था बहुत ही सुंदर सा, Arithmetic को Geometric Progression, जिसके अंदर हमने एपी पढ़ा, जीपी पढ़ा, एचपी पढ़ा।
Special Series पढ़ा, Arithmetic मीन पढ़ा, ज्योमेट्रिक मीन पढ़ा। इसमें हमने ये पढ़ा कि Arithmetic और Geometric Series को कैसे सॉल्व करेंगे, मीन्स के बीच में रिलेशन कैसे निकालेंगे, समेशन के क्वेश्चंस कैसे करेंगे, और इसमें हमने ये भी पढ़ा कि कहीं कहीं Special Series हो तो उसमें क्या क्या करेंगे। ठीक है, hope you all enjoyed it, thank you.